स्वागत करते हैं आज हम एनालिसिस करेगे कॉमोडिटी मार्केट का कॉमोडिटी के मार्केट के अंदर हमने कल पोफोमेंस लाइव किया था और आज कल का और आज में क्या डिफरेंस रहा है कौन सा सिगनल हीट हुआ है वह आज हम बताएगे सौफ्ट्टेर के बारे में कु कॉमोडिटी का जो कल से और आज के मार्कोल जो दिया था हमने वह कंपिरेजन करेगे कल हमने यहां बोला था कि यह सेल सिगनल था हमारा जो 16 तरिक का वह बहुत नीचे गिर गिया था कल मार्केट यहां से खुला उसके बाद एक एकजिट का पोइंट आया बाई सिगनल दि सिगनल ने कोई वेरिफिकेशन नहीं दिया था इसलिए इसमें ट्रेड करते तो भी चलता अगर नहीं करते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है आप सिर्फ एकजिट हो जाए फिर से यहां उसने सेल सिगनल दिया था और बहुत नीचे आया मार्केट काफी नीचे गिर गिया करीब हम अंड्रेट कोई नीचे गिर गिया अब देख सकते हैं कल का पर्फॉमंस भी मैंने कल दिया था यहां बोला था कि कंटिन्यू सेल ने है सिट नंबर टू भी मैंने दिखाया था आपको दुसरा कुछ चेक करते हैं नेचरो केस के अंदर हमारा सेल सिगनल चल रहा है अभी चल रहा है 159 नीचे तक गया है 157 80 पेशे तक निकल के अंदर बहुत अच्छा पफमस रहा है कल अमने बाई सिगनल दिया था और बाई सक्सेस रहा और आज भी मार्केट उपर गया तीन बार उसने बोला था मार्केट और उपर जाएगा मार्केट और उपर जाएगा मार्केट और उपर जाएगा बाई के पहले देख सकते हैं अपर की साइड एक एरो बना था इसलिए ये बाई सिगनल परफेक्ट था सीट नमबर टू में भी देखते हैं तो मार्केट अल्डेडी ट्रेड लाइन से उपर है काफी मार्केट उपर गया आप सभी लोग जानते ही है कि कनफोर्मेशन मिलने के बादी हम ट्रेड लेते हैं गोल्ड के अंदर भी हमारा बाई सिगनल का लाया था करीब हम चाड़े चार बजे पांच बजे सम्थिंग कमफोर्म ट्रेड था डबल कनफोर्मेशन एरो था एक और दो मतलब के आगे से ही उसने इंफोर्म किया था कि मार्केट बहुत उपर जाएगा और एक बार फिर से बोला थे कि और उपर जाएगा होल्ड रखिये अभी चल रहा है 34,998 ओपर के अंदर भी हमारा बाई सिगनल था करीब हम 6 बजे कल दिया था और डबल कनफोर्मेशन के साथ बाई आया है क्योंकि बाई के पहले डबल एरो है अगर डबल एरो है तो आप यहां लोट की क्वांटिट डबल कर दीजे यहां आपको बोला था मार्केट में होल्ड रखिये मार्केट और उपर जाएगा और करिबां 4,4,6,90 बे से अभी चल रहा है लेड के अंदर हमारा जो बाई चल रहा था वो कंटिन्यू है सीट नंबर टू के अंदर यह सेल तो गलत है क्योंकि सेल के पहले कोई डाउन साइड एरो नहीं है सीट नंबर टू में हम वेरिफाइ करते है तो सीट नंबर टू में भी यह ट्रेड लाइन को क्रोस करके उप पर ही है कोई नीचे नहीं आया मतलब कि यह सेल को इग्णोर ही करना है आपको इसके अंदर कोई ट्रेड नहीं लेना है कि इस सिल्वर का ध्यान रखेगा सिल्वर में मैंने कल चार से पांच बार बोला था सौफ्ट्वेर बाई बोल रहा है और बोल ही रहा है और उपर जाएगा और उपर जाएगा और उपर जाएगा कल मैंने यहां बोताया था something यहां कि मार्केट में होल्ड करवा रहा है और होल्ड करवाने के बाद भी वो करीबं 1,100 पॉइंट उपर गया आप देख सकते है कल का वीडियो जो मैंने लाइव किया था दो गंटे तक लाइव किया था अब कल देख लिजे कल का वीडियो देख लिजे यहां बोला था कि होल्ड करिएगा उसके बाद भी ग्यारा सो पॉइंट उपर गया यह बाई दिया था बाई के पहले अपर साइड नहीं होना है फिर से यहां बोला ओर ऊपर जाएगा यह सेल फिर सी आया sideway market के वजह से पर आपको उसमें exit नहीं होना है क्योंकि गलत है क्योंकि सेल के पहले downside arrow नहीं है sit number two में भी मैंने दिखा कर बोला था कि यह trade line को cross नहीं किया है अब continue position रखी है यहां देख लिजे यह रही ट्रेड लाइन, ट्रेड लाइन से मार्केट उपर ही है, फिर से कल बाई सिगनल आ गया और काफी लंबा उपर गया, तो करीब हम इस सिगनल के अंदर अठाए हजार पॉइंट दिया है, ओंली थ्री देख़े अंदर, ठीक है, सॉफ्ट्वेर की म इतना होड करना है, जब तक होड करना है, जब तक वो बोलता रहेगा, उपर की तरब जाएगा, उपर की तरब जाएगा, तब तक सॉफ्ट्वेर आपको बोलता ही रहेगा, जब तक यह उपर जा सकता है, तब तक, अब सॉफ्ट्वेर को जबी भी लगेगा, तो वो नहीं कर्वाया है सभी लोग और बोल देखना आयomme कर सकते हैं यह हमारा नंबर रहा है आप इसके उपर कोल भी कर सकते हैं लाइव डेमो भी देख सकते हैं और हमारे सेनल को सब्क्राइब कर लिजे क्योंकि हम फ्री में हर विक के अंदर एक से दो दिन दो घंटे तक लाइव करते हैं जिसमें कोई सिग्नल आयता है तो आप उसको वाच कर सकते हैं हम उसको उसके उपर ट्रेडिंग करने की सेजेशन नहीं देते हैं तैंक यू पर वाचिंग दोस्तों जहिन